Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज इस वीडियो में हम लोग देखेंगे Code Of Criminal Procedure 1973 के chapter 15 का SECTION 204। Chapter 15 है Commencement of Procedure before Magistrate, जिसका SECTION 204 कहता है Issue of process. इसके पिछले वीडियो हमने कवर किया था chapter 15 जो कि कहता था कंप्लेंट्स टू मजिस्ट्रेट, मतलब कब हम मजिस्ट्रेट के सामने अपनी कंप्लेंट कर सकते हैं। पिछले वीडियो में मैंने बताया था कि दो तरीके होते हैं, हम या तो पुलिस को एफआईआर लिखवा सकते हैं या फिर सीधा मजिस्ट्रेट के सामने कंप्लेंट कर सकते हैं, यानी कॉग्निजेबल और नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंसेस में। तो पिछले वीडियो में हमने देखा था कि जब मजिस्ट्रेट के पास पास कंप्लेंट आती है तो उसके बाद वो क्या करता है। सबसे पहले जो कंप्लेनेंट होता है वो उसे और उसके विटनेसेस को एग्जामिन करता है, एक प्रॉपर वैलिड रीज़न ढूंढता है केस बनाने का, मतलब एक ऐसा एक ऐसा प्रॉपर रीज़न और evidance ढूंढता है जो ये बात को साबित करे कि हाँ, जो कंप्लेंट कंप्लेंट लेके आया है इससे इसमें कोई केस बन भी रहा है कि नहीं। अब मान लीजिए कि ऐसा एक evidance मिल गया जिससे ये बात साबित होती है हाँ कंप्लेंट जो कंप्लेंट लेके आया उस बेसिस पे कोई केस बन रहा है, तो इसके आगे मजिस्ट्रेट क्या करता है, तो आज की हम वीडियो में वही जानेंगे। इसके पहले तक जो अक्यूज़ था वो अभी तक फ्रेम में नहीं आया था, वो वो पिक्चर में नहीं आया था, उसके बारे में कहीं कोई जिक्र हुआ ही नहीं था, बस एक सेकंड पार्टी बन के वो वहाँ पे था। भले ही आप एफआईआर की बात करें कि आपने पुलिस में एफआईआर लिखाई, उसके बाद उनने पूरा सर्च किया, फिर रिपोर्ट फाइल करी उस बेस पे या फिर कंप्लेंट के बेस पे भी, तो जब तक SECTION 204 में process इशू नहीं होती है तब तक अक्यूज़ का वहाँ पे कोई नाम आता ही नहीं है। लेकिन जब SECTION 204 में process इशू हो जाती है तब जो अक्यूज़ रहता है वो फ्रेम में आता है, तब अक्यूज़ सामने आता है और ट्रायल चालू होता है। और process इशू होने का मतलब होता है कि मान लीजिए अगर समन केस बन रहा है तो अक्यूज़ को समन भेजा जाता है, या अगर warrant केस बन रहा है तो अक्यूज़ को warrant भेजा जाता है। Issue of process का यही मतलब होता है, समन और warrant को इशू करना अक्यूज़ के खिलाफ, उसे कोर्ट में बुलाने के लिए उस वक्त जब ट्रायल चल रहा हो। अब हम देखते हैं कि SECTION 204 क्या कहता है, Issue of process. इसमें जब मजिस्ट्रेट कॉग्निजेंस कॉग्निजेंस लेता है, जब उसके पास केस जाता है, तब वो सबसे पहली चीज़ ये देखता है कि क्या कोई केस बन रहा है, क्या कोई स्पेसिफिक ग्राउंड है जिसमें प्रोसी process इशू किया जाए, क्या मतलब इसके आगे कोई केस बन भी रहा है कि नहीं बन रहा है। और अगर केस बनने लगता है, अगर केस बन रहा होता है तो वो उस प्रोसीडिंग को आगे बढ़ाने के लिए अगर समन केस है तो समन इशू करता है, और अगर warrant केस है तो warrant इशू करता है। जैसे कि सब सेक्शन 1 कहता है कि अगर मान लीजिए समन केस है तो जो मजिस्ट्रेट है वो उस अक्यूज़ के खिलाफ समन इशू करेगा उसे बुलाने के लिए, लेकिन वो कुछ एक्सेप्शनल केसेस में समन की जगह warrant भी इशू कर सकता है। आप इसी में नीचे सेक्शन, इसका सब सेक्शन 5 में देखिए, उसमें दिया है एक प्रोविज़न है जो SECTION 87 में दिया गया है कि कुछ कुछ केसेस ऐसे हैं जिसमें मजिस्ट्रेट समन केस में warrant भी इशू कर सकता है किसी अक्यूज़ को, अक्यूज़ की प्रेजेंस के लिए।
अब इसके बाद दूसरा है कि अगर warrant केस होता है, अगर warrant केस होता है तो वो मजिस्ट्रेट की डिस्क्रिशन पावर होती है, मजिस्ट्रेट की डिस्क्रिशन पे होता है। अगर वो चाहे तो warrant भेज सकता है या चाहे तो समन भी इशू कर सकता है अक्यूज़ को बुलाने के लिए। और इसमें मजिस्ट्रेट को कोई डिटेल ऑर्डर लिखने की ज़रूरत नहीं होती है समन या warrant इशू करते वक्त। मतलब उसे वो ये मैंडेटरी नहीं होता है कि वो कोई डिटेल ऑर्डर लिखे process इशू करने के पहले, कि वो बताए कि मैं क्यों ये process इशू कर रहा हूँ, क्या रीजंस है। वो बिना कोई डिटेल ऑर्डर के या बिना किसी रिटर्न ऑर्डर के ये process इशू कर सकता है। यहाँ पे अगर कुछ मैंडेटरी है तो वो बस इतना है कि कोई स्पेसिफिक ग्राउंड होना चाहिए केस बनने का, प्राइमा फेसी केस बनना चाहिए वहाँ पर, बस इतना काफ़ी होता है process इशू करने के लिए। कोई रिटर्न प्रोविज़न कुछ लिखना नहीं पड़ता, बताना नहीं पड़ता कि हम process क्यों इशू कर रहे हैं। अगर कोई स्पेसिफिक ग्राउंड, कोई स्पेसिफिक रीज़न बन रहा है केस को आगे बढ़ाने का, ट्रायल चालू करने का, process इशू करने के लिए, तो वो काफ़ी होता है। ऐसा बिल्कुल ज़रूरी नहीं है कि वो मजिस्ट्रेट बताए, कोई ऑर्डर लिखे या कोई बैकग्राउंड बताए कि वो किस वजह से process इशू कर रहा है, ये बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है। ये जो प्रोविज़न है एक बहुत ही फेमस केस से आया, सब जानते होंगे, आरुषि तलवार का जो केस था, उस केस के अंदर एक केस था नुपुर तलवार वर्सेस सीबीआई का केस, जिसमें ये कहा गया था, सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि किसी मजिस्ट्रेट को अगर process इशू करनी है तो ये ज़रूरी नहीं है कि वो उसके लिए एक रिटर्न ऑर्डर दे, वो एक स्पेसिफिक रीज़न पूरा बताए कि वो क्यों process इशू कर रहा है। अगर उसे पता है कि क्या स्पेसिफिक रीज़न है, किस ग्राउंड से वो process इशू कर रहा है, तो उसे पूरा वो बताने की या लिखने की ज़रूरत नहीं है। इसमें एक प्रोविज़न और है सेक्शन में, समन केस के अगेंस्ट अगर समन इशू होता है तो उसके लिए रिवीजन भी हो सकता है, लेकिन बहुत रेयर केसेस में। कोई सुपीरियर कोर्ट इसमें इंटरफेयर वैसे नहीं करती है, मगर फिर भी इसमें रिवीजन हो सकता है। बहुत rare of the rare case होते हैं जिनमें process के ख़िलाफ़ रिवीजन किया जाता है, लेकिन process के ख़िलाफ़ रिव्यू कभी नहीं किया जा सकता। रिव्यू बिल्कुल, process इशू के ख़िलाफ़ रिव्यू बिल्कुल किया ही नहीं जा सकता। इसका एक केस था अदालत प्रसाद वर्सेस रूपलाल जिंदल, 2004 का केस था, जिसमें बताया गया था कि किसी भी ऐसे केस के ख़िलाफ़, process के ख़िलाफ़ रिव्यू नहीं किया जा सकता। हाँ, आप रिवीजन करवा सकते हैं मगर रिकन्सिडरेशन और रिव्यू नहीं करवा सकते। केवल एक जो रेमेडी अवेलेबल होती है पार्टी के पास, वो SECTION 482 में होती है कि वो उसे क्वैश करवा सकती है, जो कि कोर्ट के इनहेरेंट पावर में होती है। आप इसे क्वैश करवा सकते हैं, लेकिन उसमें भी कोर्ट इतनी जल्दी इंटरफेयर नहीं करता। बहुत rare of the rare cases होता है जिसमें कोर्ट उसमें इंटरफेयर करती हो। अब हम इसका सब सेक्शन 2 देखते हैं, जो कि कहता है no summon or warrant shall be issued against any accused under subsection 1 until a list of prosecution witness has been filed.
मतलब जब तक जो प्रोसिक्यूशन है वो अपने विटनेसेस की लिस्ट नहीं देगा कोर्ट में, तब तक कोर्ट आगे का process इशू नहीं करेगा, तब तक वो समन या warrant इशू नहीं करेगा। यहाँ पे लिखा हुआ है शेल, इसका मतलब ये मैंडेटरी प्रोविज़न है। प्रोसिक्यूशन को पहले अपनी विटनेस की लिस्ट सबमिट करनी पड़ेगी, तभी कोर्ट होगा वो process इशू करेगा। लेकिन मान लीजिए अब अगर कोर्ट या जो प्रोसिक्यूशन है वो विटनेस की लिस्ट सबमिट करना भूल गया, तो अब इससे ये नहीं होगा कि आगे केस में से कोई दिक्कत नहीं पड़ेगी, इससे केस जो है वो डिसमिस नहीं होगा, जो केस की प्रोसीडिंग हो वैसी की वैसी चलती रहेगी। अब हम देखते हैं इसका sub section 3। In a proceeding instituted upon a complaint made in a written, every summon or warrant issued under subsection 1 shall be com-, accompanied by the copy of such complaint. मान लीजिए मजिस्ट्रेट ने जो भी केस का कॉग्निजेंस लिया है, जब वो उसमें समन या warrant इशू करेगा तो उसे उस समन या warrant के साथ उस केस की एक कंप्लेंट की कॉपी भी उसमें लगा के भेजनी पड़ेगी। यहाँ लिखा है shall be accompanied by a copy of such complaint. Shall मतलब ये मैंडेटरी प्रोविज़न है, कोर्ट को क-, उस समन या warrant के साथ कंप्लेंट की कॉपी लगाकर ही भेजनी पड़ेगी जब वो अक्यूज को भेजेगा। अब हम इसका सब सेक्शन 4 देखते हैं जो कहता है when by any law or any time being enforced any process fee or other fee are payable, no process shall be issued until the fee are paid and if such fee are not paid within the reasonable time the magistrate may dismiss the complaint. मान लीजिए कहीं पे process, ट्रायल चलाने के लिए या process करने के लिए कोई फ़ी देनी पड़ती है, कोर्ट में ज़्यादातर process के लिए फ़ी देनी, फ़ीस भरनी पड़ती है, तो अगर जो प्रोसिक्यूशन होगा वो फ़ी, फ़ीस पे नहीं करेगा तो जो मजिस्ट्रेट होगा वो आगे process इशू नहीं करेगा और वो केस डिसमिस भी कर सकता है। और ये ज़रूरी नहीं है कि वो केस डिसमिस कर दे, वो उसकी डिस्क्रिशन के ऊपर है, वो चाहे तो करेगा, नहीं चाहे तो नहीं करेगा। लेकिन अगर टाइम जो दिया गया है उसके अंदर, अ, फ़ीस नहीं भरी जाती है तो ज़्यादातर वो जो केस है उसको डिसमिस कर देता है। और ये जो कंप्लेंट डिसमिस करने का प्रोविज़न है ये हम पहले ही पढ़ चुके हैं SECTION 203 में, डिसमिसल ऑफ कंप्लेंट में, जहाँ दिया है कि किन किन रीजंस के बेस पे जो मजिस्ट्रेट है वो कंप्लेंट को डिसमिस कर सकता है। तो इसी के साथ हमारा CrPC chapter 15 का SECTION 204 issue, issue of process ख़त्म होता है। Thank you.